आज मैं आपसे बहुत ही खूबसूरत सा एक बेबी के लिए topi banane ka tarika लेकर आई हूँ। ये topi पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। ये इसका बैक साइड है और ये topi आप आसानी से किसी भी साइज में भी बना सकते हैं। और ये topi मैं टीनेज के लड़की के लिए बना रही हूँ, थोड़ा बड़ा साइज में। ये topi पहनने के बाद भी बहुत ही सुंदर नजर आता है और ये बेबी के लिए, टीनेज के लड़की के लिए आप बना सकते हैं। देखिए इसका लुक और फिनिशिंग बहुत ही सुंदर है। मैं इसी तरीके से यूनिक और लेटेस्ट वीडियो लेकर आती हूँ Dipa knitting चैनल में। आइए देखते हैं किस तरीके से बनानी है। इसके लिए थ्री प्लाई का थोड़ा मोटा वाला धागा और नाइन नंबर का सलाई का यूज कर रही हूँ। अब देखिए इसका ऊपर आपको फाइव फंदे डालना है। देखिए इस तरीके से दो चार प्लस एक पाँच, पाँच फंदे डालने के बाद इसकी सीधी साइड से दिखा रही हूँ। सीधी साइड से आपको दो फंदे सीधी बिनना है, एक और ये दो, दो फंदे इस तरीके से सीधी बिनने के बाद एक फंदे इस तरीके से बढ़ा देना है, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदे बढ़ा देना है और लास्ट का दो फंदे सीधी। इस तरीके से आपको बिनना है। ये रो वन है। रो वन इस तरीके से बिनने के बाद रो टू बैक साइड से दिखा रही हूँ। बैक साइड से देखिए दो फंदे सीधी, इस तरीके से दो फंदे आपको सीधी बिनना है, धागा आपने और तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, इस तरीके से तीन फंदे उल्टी बिनने के बाद धागे पीछे लेकर जाना है, दो फंदे सीधी, एक और ये दो। रो टू बैक साइड से देखिए दो फंदे सीधी, तीन फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, इस तरीके से बिनने के बाद रो तीन सीधी साइड से तीन फंदे सीधी, देखिए दो और ये तीन, देखिए तीन फंदे सीधी बिनने के बाद एक फंदे बढ़ा देना है, फिर बीच सेंटर का एक फंदे सीधी, फिर एक फंदे बढ़ा देना है, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, रो तीन सीधी साइड से इस तरीके से बिनने के बाद रो चार इसकी बैक साइड से दिखा रही हूँ। बैक साइड में आपको दो फंदे सीधी बिनना है। देखिए दो फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागे पीछे। अब देखिए ये जो बढ़ाए हुए फंदे हैं इसको आपको सीधी बिनना है और ये बीच सेंटर का सीधी फंदे बैक साइड से उल्टे बिनना है। इस तरीके से धागे पीछे लेकर जाना है, फिर आपको एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, फिर लास्ट का दो फंदा सीधा, इस तरीके से आपको रो फोर बैक साइड से बिनना है। रो फाइव सीधी साइड से चार फंदे सीधी, एक दो तीन और ये चार, चार फंदे सीधी, मतलब ये एक्स्ट्रा वाला है, तीन फंदे सीधी। इस तरीके से तीन फंदे सीधी बिनने के बाद ये सीधी का दाएं और बाएं में एक एक फंदे डालना है। एक फंदे डालेंगे, फिर सीधी, फिर एक फंदा डालना है, और चार फंदे सीधी, एक, दो, तीन, चार। इस तरीके से आपको बनानी है रो फाइव सीधी साइड से। रो सिक्स बैक साइड से फ़र्स्ट फंदा बिना बिना एक और ये दो दो फंदे आपको सीधी बिनना है, धागा अपनी और एक फंदा उल्टा धागे पीछे लेकर जाना है। अब देखिए एक, दो दो फंदे आपको सीधी बिनना है, धागा अपने और एक फंदा उल्टा, ये बीच सेंटर का है, इसको उल्टी बिननी है, धागे पीछे दो फंदे सीधी, फिर एक और ये दो, धागा अपनी और एक फंदा उल्टा, फिर लास्ट का दो फंदा सीधा, एक, दो। रो सिक्स बैक साइड बिनने के बाद अब देखिए रो सेवन सीधी साइड से, सीधी साइड फ़र्स्ट फंदा ये एक्स्ट्रा वाला है, यहाँ से शुरू होता है, तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, इस तरीके से ये एक्स्ट्रा वाला है, एक, दो, तीन फंदे बिनने के बाद धागा आपने और एक फंदा उल्टा, ये इसका पैटर्न है, मतलब तीन फंदा सीधा एक फंदा उल्टा का यह पैटर्न है, एक, दो, तीन सीधी एक उल्टा, फिर एक फंदे डालेंगे और एक फंदा सीधा, फिर इधर साइड एक फंदे डालना है, धागा आपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन और लास्ट का एक फंदा सीधा, इस तरीके से आपको बनानी है। रो सेवन सीधी साइड से बीनने के बाद रो एट बैक साइड से दिखा रही हूँ। फ़र्स्ट फंदा बिना बिना इसमें देखिए दो फंदे आपको सीधी बीनना है, देखिए दो फंदे सीधी, धागा आपने और एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, धागा आपने और बीच सेंटर का एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदे सीधी, यहाँ से आपको तीन फंदे सीधी बिनना है, एक और ये सीधी वाले भी सीधी बिनना है, दो, तीन, तीन फंदा सीधा। अब देखिए धागा आपने और एक फंदा उल्टा, लास्ट का दो फंदे सीधी, इस तरीके से आपको बनानी है। बैक साइड रो एट पूरी करने के बाद सीधी साइड रो नाइन बीनते हैं। ये एक्स्ट्रा वाला फंदा है, तीन फंदे सीधी बीनना है, सीधी साइड से एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, धागा आपने और एक फंदा उल्टा। बार बार हम इसी बात को रिपीट करेंगे, ये इसका पैटर्न है। फिर देखिए तीन फंदे सीधी का एक फंदे आ रहा है, यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधी एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा आ रहा है। इसी तरीके से तीन फंदे सीधी होने के बाद फिर एक फंदा उल्टा बीनना है। इसी बात को रिपीट करते हुए जितनी भी इधर फंदे बढ़ता है इसी पैटर्न को रिपीट करने है। तीन फंदे सीधी एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधी एक फंदा उल्टा, इसी तरीके से आपको इसका ऊपर बढ़ाते हुए बीनना है। इसका ऊपर और बीनती हूँ और फिर आपको समझ में आता है। देखिए एक फंदे इधर बढ़ा देना है, बीच सेंटर का एक फंदा सीधा, फिर इधर साइड एक फंदे बढ़ा देना है, और एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, फिर इधर साइड तीन फंदे सीधी, एक, दो, तीन, लास्ट का एक फंदा एक्स्ट्रा वाला, इस तरीके से आपको बनानी है। रो नाइन पूरी करने के बाद रो टेन बैक साइड से दो फंदे सीधी, एक फंदा उल्टा, आगे पीछे। अब देखिए तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। अब देखिए इधर बीच सेंटर का एक फंदे इसको भी उल्टा बिनना है और ये जो बढ़ाए हुए फंदे हैं इसको आपको उल्टा बिन देना है। अब देखिए यहाँ से फिर धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, ये इसका पैटर्न है। धागा अपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे लास्ट का दो फंदा एक्स्ट्रा वाला है, इसको आपको सीधी बिन देना है। रो ग्यारह इसकी सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना फिर तीन फंदे सीधी, देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे आपको सीधी बिनना है, धागा अपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे देखिए एक, दो, तीन, तीन सीधी एक उल्टा, ये पैटर्न है इसका। बार बार इसी बात को रिपीट करनी है। अब इधर दो सीधी आ रहा है, एक और ये दो, इस तरीके से फिर एक फंदे बढ़ा देना है, बीच सेंटर का एक फंदे सीधी, फिर एक फंदे बढ़ा देना है। अब देखिए इधर दो फंदे आ रहा है, दो फंदे इसको सीधी बिन देना है। अब देखिए धागा अपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदे सीधी, एक, दो, तीन, फिर लास्ट का एक फंदा सीधा। रो ग्यारह सीधी साइड से इस तरीके से बिनने के बाद बैक साइड देखिए रो बारह में आपको दो फंदे सीधी बिनना है, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है, ये तीन फंदे छोड़कर। अब देखिए तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। बार बार इसी पैटर्न को रिपीट करनी है। अब देखिए सीधी का एक सीधी सिर्फ आ रहा है, ये सीधी आपको बिन देना है, धागा अपनी और ये बीच सेंटर का एक फंदे बैक साइड से आपको उल्टी बिनने हैं हर बार। अब देखिए यहाँ से फिर एक फंदा सीधा, अब देखिए धागा अपने और एक फंदा उल्टा, ये उल्टा वाला आ रहा है, इस तरीके से सीधी साइड में सीधी आता है। यहाँ से फिर तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन, धागा अपनी और तीन फंदा सीधा बिनने के बाद एक फंदा उल्टा, ये इसका पैटर्न है। लास्ट में दो फंदे एक्स्ट्रा वाला आ रहा है, इसको आपको सीधी बिन देना है। रो बारह बैक साइड पूरी करने के बाद रो तेरह सीधी साइड से दिखा रही, फर्स्ट फंदा एक्स्ट्रा वाला है। अब यहाँ से शुरू होता है, एक, दो, तीन, तीन फंदा आपको सीधी बिनना है, धागा अपनी और एक फंदा उल्टा। इसी पैटर्न को रिपीट करनी है, तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, फिर एक फंदे बढ़ा देना है।
एक फंदे सीधी, फिर एक फंदे बढ़ा देना है। अब देखिए यहाँ से तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। ये उल्टे की वजह से ये गट्ठा वाला डिजाइन आता है। अब देखिए इधर फिर चार फंदा सीधा, एक दो तीन और ये चार, इस तरीके से। रो तेरह सीधी साइड से इस तरीके से बिनने के बाद रो चौदह इसकी बैक साइड से, बैक साइड से आपको दो फंदे सीधी बिनना है। इस तरीके से दो फंदे सीधी बिनने के बाद धागा आपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे फिर तीन फंदे सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा आपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे फिर तीन फंदा सीधा, एक दो, इस तरीके से सिर्फ दो आ रहा है। अब देखिए ये बीच सेंटर का एक फंदे है इसलिए उल्टा बिनेंगे, धागे पीछे दो फंदा सीधा, एक दो, धागा आपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा आपने और एक फंदा उल्टा, लास्ट का दो फंदा एक्स्ट्रा वाला सीधा। इस तरीके से आपको बनानी है। बैक साइड रो चौदह पूरी करने के बाद रो पंद्रह इसकी सीधी साइड से दिखा रही हूँ। ये एक्स्ट्रा वाला फंदे हैं, यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा आपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदा सीधा, देखिए एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, फिर देखिए एक फंदा उल्टा। ये इसका पैटर्न है, मैं एक बार फिर दिखाती हूँ। देखिए ये एक्स्ट्रा वाला है, तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदे डालेंगे। अब देखिए ये सीधी वाले फंदे आपको सीधी बिन देना है, फिर एक फंदे डालना है। अब देखिए इधर साइड फंदे डालने का तरीका दिखा रही हूँ। देखिए ये एक्स्ट्रा वाला है, तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर इधर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन फंदा सीधा आ रहा है, इसलिए ये वाला आपको उल्टी बिन देना है। इस तरीके से हम इसका ऊपर डिजाइन डालेंगे। फिर देखिए तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा आपने और एक फंदा उल्टा, इस तरीके से धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन और लास्ट का एक फंदा एक्स्ट्रा वाला। रो फिफ्टीन इस तरीके से बिनने के बाद इसी पैटर्न को आपको बार बार रिपीट करते हुए इसका ऊपर डिजाइन बनानी है। रो सिक्सटीन बैक साइड से दिखा रही हूँ। बैक साइड से देखिए दो फंदे सीधी, एक फंदा उल्टा, धागे पीछे फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, इस तरीके से धागा अपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो और ये सीधी आ रहा है, सीधी बनाएंगे इस तरीके से, तीन फंदे सीधी।
अब देखिए ये बीच सेंटर का एक फंदे है, इसलिए आपको उल्टी बिनना है। धागे पीछे यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है, एक दो तीन, तीन फंदे सीधी बिनने के बाद धागा अपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपने और एक फंदा उल्टा, लास्ट का दो फंदे सीधी। अब देखिए इसी पैटर्न को आपको बार बार रिपीट करनी है। मैं इसी तरीके से दो बना रही हूँ। क्या है कि ये धागा का साइज और निडल का साइज चेंज करके किसी भी साइज में बना सकते हैं। ये थ्री पलाई का थोड़ा मोटा वाला धागा है और ये थ्री पलाई का धागा है, देखिए इस तरीके से। और इसमें मैं नाइन नंबर का सिलाई का यूज कर रही हूँ। और ये थ्री पलाई का थोड़ा मोटा वाला हरा, ये फोर पलाई की तरह है, पर ये इसमें आपको यहाँ से देखिए ये गर्दन से ऊपर चोटी तक का लंबाई आपको बीनना है। गर्दन में हमारा फिर बॉर्डर का भाग भी आता है। इसमें आपको दोनों साइड में उनतीस उनतीस फंदे आपको बढ़ानी है, इधर साइड उनतीस और इधर साइड उनतीस। इसमें देखिए ये थ्री पलाई का पतला वाला धागा है और नाइन नंबर का सिलाई का यूज करके मैं बना रही हूँ। ये बच्चे के लिए है और ये थोड़ा बड़ा साइज का है, ये हरारी टीनेज के लड़की के लिए आ जाता है। यहाँ से मैं यहाँ तक जिस तरीके से बिनते आ रही हूँ उसी बात को रिपीट करते हुए दिखाती हूँ। और ये किसी भी साइज में किस तरीके से बनानी है ये बिनने के बाद दिखाती हूँ। देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना तीन फंदे सीधी, एक, देखिए ये एक्स्ट्रा वाला है, एक दो तीन, तीन फंदे सीधी, धागा अपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। हम बार बार इसी पैटर्न को रिपीट करेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ तक दो पैटर्न, तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। ये आपको शुरू से अभी तक इसी पैटर्न को रिपीट करनी है। देखिए एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए यहाँ तक आ रही हूँ। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने और एक फंदा उल्टा, ताकि पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, फिर एक फंदे बढ़ा देना है, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदे बढ़ा देना है और तीन फंदा सीधा। देख रहे हैं यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू हो रहा है। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। इसी पैटर्न को आपको रिपीट करनी है। एक फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, लास्ट का एक फंदा सीधा। इस तरीके से आपको बनानी है। ये आपको शुरू से मतलब यहाँ से यहाँ तक एक ही पैटर्न को बार बार रिपीट करनी है। अब देखिए इसका बैक साइड दिखा रही हूँ, फर्स्ट फंदा बिना बिना एक फंदा सीधा। अब देखिए ये सीधी साइड से सीधा वाला है, इसलिए बैक साइड में आपको उल्टी बिनना है। मतलब ये तीन फंदे छोड़कर यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है। देखिए एक दो तीन, तीन फंदे आपको सीधी बिनना है। मतलब इधर का तीन फंदे छोड़कर यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है। तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा। जो सीधी साइड से सीधा है उसी को आपको बैक साइड में उल्टी बिन देना है। देखिए तीन फंदा सीधा बिनने के बाद एक फंदा उल्टा। देखिए ये तीन फंदा एक्स्ट्रा वाला है इधर साइड का। देखिए तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। इसी पैटर्न को आपको रिपीट करनी है। तीन फंदा सीधा, देखिए ये तीन फंदा सीधा बीन चुकी हूँ। ये सीधी साइड से जो सीधा है उसी को आपको बैक साइड से उल्टा बीन देना है। अब देखिए इधर आपको सीधी बीन देना है, एक दो, दो सीधी। अब देखिए ये बीच सेंटर का है, देख सकते हैं ये बीच सेंटर का है, इसलिए आपको उल्टी बीन देना है। अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न फिर से शुरू होता है। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपनी और एक फंदा उल्टा। फिर इसी पैटर्न को रिपीट करनी है। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, एक फंदा उल्टा। अब देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ। एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपनी और एक फंदा उल्टा। लास्ट का दो फंदे एक्स्ट्रा वाला है, इसको आपको सीधी बिन देना है। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह ना अट्ठाईस प्लस एक उनतीस। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह ने अट्ठाईस प्लस एक उनतीस, मतलब बीच सेंटर में एक फंदे आपको रखना है और दोनों साइड उनतीस उनतीस फंदे बढ़ा देना है। इतनी होने के बाद इसका ऊपर आपको फंदे घटाकर बीनना है और ये किसी भी साइज में किस तरीके से बनानी है ये थोड़ी बीनने के बाद दिखाती हूँ। देखिए दो फंदे दो का है और यहाँ से जिस तरीके से हमारा पैटर्न है उसी बात को रिपीट करनी है। एक फंदा सीधा, देखिए एक फंदा उल्टा, इस तरीके से आ रहा है। ताकि पीछे अब फिर यहाँ से पैटर्न शुरू होता है। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने और एक फंदा उल्टा, ताकि पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। इसी बात को आपको रिपीट करते हुए बीनना है। ये आपको ये बीच सेंटर का देख रहे हैं, ये सीधी का आगे तक बीनना है। अब देखिए जिस तरह का हमारा पैटर्न है उसी बात को रिपीट करते हुए आपको बीनना है। लास्ट में दो फंदे रोने के बाद आपको घटाई करना है, दो फंदे दो का एक।
इसका डिजाइन देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात डिजाइन आपको बनानी है। मतलब इसमें आपको किसी भी साइज में बनाना है तो इसी तरीके से उनतीस उनतीस फंदे बढ़ानी है दोनों साइड में। देखिए ये साढ़े सात इंच का मैं बना रही हूँ और इसका नीचे में बॉर्डर भी आता है। और ये topi बड़ा साइज का मैं बना रही हूँ टीनेज के लड़की के लिए। और इसमें बॉर्डर बिनने के बाद हारा रही है आठ साढ़े आठ इंच का आसपास में आ जाता है। अब देखिए ये मैं बना रही हूँ और इसमें मैं सिर्फ दोनों साइड चौबीस चौबीस फंदे बढ़ा रही हूँ। इसमें मैं आपको इसी तरीके से दोनों साइड मतलब इधर इधर दोनों साइड उनतीस उनतीस फंदे बढ़ानी है। दोनों साइड उनतीस उनतीस फंदे बढ़ाने के बाद ये हारारी साढ़े छः इंच का आसपास में आ जाता है। देखिए थोड़ी बिनने बाकी है इसलिए साढ़े छः इंच का आसपास में आ जाता है। और साढ़े छः इंच का नीचे फिर हम बॉर्डर बनाएंगे और ये बॉर्डर बनाने के बाद सात साढ़े सात इंच का आसपास में आ जाता है। ये तीन साल से लेकर पाँच साल का बेबी के लिए मैं फॉर्मेट बता रही हूँ। अगर आप थ्री पलाई का धागा और टेन नंबर का इलेवन नंबर का सिलाई का यूज करेंगे तो ये फिर छः मंथ से लेकर दो साल का बेबी के लिए आराम से आ जाता है। इस तरीके से आप ये topi छोटा और बड़ा साइज का बना सकते हैं। मैं कई बार बना चुकी हूँ इसलिए इसी आधार पर मैं आपको बता रही हूँ। ये इसका बैक साइड है। बैक साइड से देखिए जिस तरह का हमारा पैटर्न है उसी बात को रिपीट करनी है। एक फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा। देखिए एक, अब देखिए दो तीन, तीन फंदा सीधा, धागा आपने एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा आपने और एक फंदा उल्टा। अब देखिए बार बार आपको दोनों साइड से इसी पैटर्न को रिपीट करनी है। बनाने का तरीका बहुत ही इजी है, सिर्फ आपको समझना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। एक फंदा उल्टा, लास्ट में दो फंदा सीधा। बैक साइड से इस तरीके से बीनने के बाद अब देखिए इसकी सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना, ताकि पीछे दो फंदे दो का एक। इसमें आपको डिजाइन कैलकुलेट कराते हुए बीनना है। अब देखिए एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा आपने और एक फंदा उल्टा, धागे पीछे इसी बात को रिपीट करते हुए यहाँ तक आपको आना है। यहाँ से फिर आपको शॉर्ट रो विधि से यहाँ से यहाँ तक बीनना है। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए यहाँ तक आ रही हूँ। अब देखिए एक फंदा सीधा, अब देखिए इधर घटाई आ रहा है, दो फंदे दो का एक, मतलब लास्ट में दो फंदे रहने के बाद दो फंदे दो का एक। इसी तरीके से आपको घटाई करना है और इसमें आपको लास्ट में पांच फंदे होने तक इसी बात को रिपीट करते हुए बीनना है। अब देखिए मैं इसका ऊपर पांच फंदे होने के बाद फिर मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए पांच फंदे हैं इधर, पांच फंदे होने के बाद दो फंदे दो का एक, इस तरीके से।
अब देखिए बीच सेंटर का एक फंदा सीधा, फिर इधर साइड का दो फंदे दो का एक, मतलब पांच फंदे से आपको तीन फंदे बनानी है। देखिए इसका डिजाइन बहुत ही सुंदर तरीके से ये बनकर आता है। ये topi ज़रूर ट्राई करिए। देखिए इसमें सात पैटर्न है, सात पैटर्न में बीच सेंटर में एक पैटर्न आता है और साइड साइड में देखिए बहुत ही सुंदर तरीके से ये छोटा छोटा सीढ़ी का डिजाइन आ जाता है। अब देखिए इसका बैक साइड से दिखा रही हूँ। बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना एक फंदा उल्टा, ताकि पीछे एक फंदा सीधा, इस तरीके से बनाइएगा। फिर इसकी सीधी साइड से, सीधी साइड से देखिए ये सीधी और आगे का एक फंदे, दो फंदे दूसरी काटी में, पीछे वाला फंदे बीनना है और ये दो फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। इस तरीके से लास्ट में आपको एक फंदे बना देना है। देखिए ये एक फंदे आपको बाकी रखना है। इधर साइड में गांठ लगा रही हूँ, ये गांठ आपको बाद में खोलना है और यहाँ से धागा डालकर फिर बीनना है। जिस तरीके से यहाँ से बनाए थे उसी तरीके से इधर भी बनाएंगे। ये एक फंदे एक्स्ट्रा है इसलिए मैं इसको धागे में लगा रही हूँ। बाद में आपको ये फंदे लेकर बीनना है, इसलिए इस तरीके से धागे का ऊपर चढ़ा देना है। देखिए अब यहाँ से आपको बीनना है। जिस तरीके से हम दूसरी वाला बनाए थे उसी तरीके से बनानी है। देखिए ये मैं धागा लगा रही हूँ। धागा लगाने के बाद ये दो फंदे, दो का एक, और यहाँ से हमारा जिस तरह का हमारा पैटर्न है उसी तरीके से एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। देखिए तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपने और एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। अब देखिए इसी तरीके से मैं लास्ट में आ चुकी हूँ। लास्ट में फिर दो फंदे दो का एक, लास्ट का एक फंदा सीधा, इस तरीके से आपको बीनना है। इसी पैटर्न को आपको बार बार रिपीट करनी है। जिस तरीके से मैं दूसरी साइड का बना रही हूँ उसी तरीके से ये साइड का भी बनाइएगा। देखिए एक फंदा उल्टा, धागे पीछे, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। इसी पैटर्न को आपको बार बार रिपीट करनी है। तीन फंदा सीधा, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। अब देखिए जिस तरह का हमारा पैटर्न है उसी तरीके से आपको बीनना है। बैक साइड पूरी करने के बाद इसकी सीधी साइड से, सीधी साइड में देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना दो फंदे दो का एक। अब देखिए इधर साइड एक फंदा उल्टा आ रहा है इसलिए उल्टा बीनना है। फिर यहाँ से पैटर्न रिपीट करनी है। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपने और एक फंदा उल्टा। इसी बात को बार बार रिपीट करते हुए इसका ऊपर देखिए ये डिजाइन को कैंसिल बनाते हुए बीनना है। देखिए ये डिजाइन यहाँ तक जा रहा है, ये डिजाइन यहाँ तक, ये डिजाइन यहाँ तक, फिर ये डिजाइन इस तरीके से ये बनकर आता है।
अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। लास्ट में तीन फंदे होने के बाद धागे पीछे लेकर जाना है, दो फंदे दो का एक बिन देना है इस तरीके से, और लास्ट का एक फंदा सीधा। इसी बात को आपको बार बार रिपीट करते हुए आपको इसका ऊपर कटाई करना है। देखिए एक सीधी का डिजाइन इधर कैंसिल हो चुका है। इसी तरीके से इसका ऊपर आपको बार बार रिपीट करते हुए बीनना है। अब देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए मैं दोनों साइड का ये फंदे बंद कर चुकी हूँ और ये इस तरीके से डिजाइन बनकर आ चुका है। अब देखिए इसमें आपको दोनों साइड से चौदह चौदह जो फंदे हम घटाए थे वो फंदे उठा देना है। फिर आपको उनतीस फंदे बनानी है। जिस तरह का हमारा पैटर्न है उसी तरीके से इसका ऊपर फंदे उठानी है। देखिए एक फंदे ये सीधी का। अब देखिए ये दोनों साइड से सीधी वाला डिजाइन है, इसलिए दोनों साइड से सीधी बिनेंगे और ये वाला उल्टा। अब देखिए ये सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी वाला डिजाइन का एक चेन वाला फंदे उठाएंगे और जिस तरह का हमारा डिजाइन है उसी तरीके से बिनना है। सीधी साइड से भी सीधी इस तरीके से और उल्टी साइड से भी सीधी बिनकर, मतलब ये नीचे का हमारा पैटर्न जिस तरीके से है उसी तरीके से बिनते जाना है। फिर सीधी साइड से दिखा रही हूँ। देखिए एक सीधा, ये वाले भी सीधा, फिर ये वाले भी सीधा। अब देखिए ये उल्टी वाला फंदा आ रहा है, सीधी साइड से उल्टा वाला और बैक साइड से सीधी वाला, इसलिए बैक साइड से इसको सीधी बिन देना है और एक फंदा सीधा। देखिए ये सीधी साइड से सीधी है इसलिए उल्टी बिन देना है इस तरीके से, धागे पीछे इसको सीधा। फिर इधर साइड से सीधी साइड से उल्टा वाला और बैक साइड से सीधी वाला फंदे उठा देना है और बैक साइड से इसको सीधी बिन देना है। देखिए धागे पीछे लेकर जाना है और सीधी बिन देना है। क्या है कि ये बैक साइड से सीधी वाला डिजाइन है इसलिए। और फिर इसकी सीधी साइड से बिनते हैं। सीधी साइड से ये उल्टा वाला डिजाइन है इसलिए उल्टा बिनते हैं धागे पीछे। अब देखिए ये सीधा वाला डिजाइन है इसलिए सीधा। देखिए ये सीधा वाला डिजाइन का है और ये भी सीधा वाला डिजाइन का है इसलिए सीधी बिनेंगे, और ये भी सीधा वाला डिजाइन का है इसलिए सीधी वाला बिनेंगे। अब देखिए ये उल्टा वाला डिजाइन का है सीधी साइड से इसलिए इसको उल्टा। अब देखिए इधर ये उल्टा वाला डिजाइन का आ रहा है बारी, देखिए ये वाला डिजाइन का, इसलिए यहाँ से ये चेन वाले से फंदे उठा देना है ये सीधी साइड से उल्टा है और बैक साइड से सीधी है, इसलिए इसको इस तरीके से नीडल में डालना है और बैक साइड से आपको इसको सीधी बना देना है और सीधा साइड से सीधी। फिर यहाँ से आपको दो फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, ये पैटर्न आ रहा है। अब देखिए ये बैक साइड से है, इसलिए दो फंदे सीधी। इसमें आपको जिस तरह का हमारा घटाई का डिजाइन है उसी तरीके से फंदे उठाकर बीनना है। अब देखिए ये वाला डिजाइन का बारी आ रहा है, इसलिए इसको उठानी है और ये डिजाइन दोनों साइड से सीधी वाला है, इसलिए दोनों साइड से सीधी बिनेंगे। सीधी साइड से भी सीधी है और बैक साइड से भी सीधी वाला डिजाइन है। इस तरीके से धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, ये बीच सेंटर का। देखिए धागा अपने ओर, एक फंदा उल्टा, धागे पीछे एक फंदा सीधा। अब देखिए इधर का फिर ये सीधे वाला फंदे उठा देना है। सीधी साइड से ये सीधी वाला है और बैक साइड से उल्टी। देखिए सीधी साइड से मैं सीधा उठा रही हूँ और इसको नीडल में डालकर सीधा बिन देना है। जिस तरह का हमारा डिजाइन है उसी तरीके से सीधा बिन देना है। और बैक साइड से ये डिजाइन उल्टा है, इसलिए बैक साइड से हम उल्टा बिनाई बिनेंगे। तो देखिए इस तरीके से उल्टा बिनाई बिन देना है। यहाँ से फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, इस तरीके से। अब बीच सेंटर का एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, फिर इधर साइड से एक फंदे उठा देना है सीधी वाला। देखिए इस तरीके से ये सीधा वाला उठा रही हूँ और इसको नीडल में डालना है और बैक साइड से इसको उल्टा बिन देना है। फिर इसको सीधी साइड पलटनी है। सीधी साइड से ये सीधी वाला डिजाइन है, इसलिए सीधी बिनेंगे। फिर यहाँ से ये सीधी धागा अपने और एक उल्टा, धागे पीछे ये सीधी, फिर एक फंदा सीधा। इसमें आपको दो सीधी का बीच में एक उल्टा बिन देना है। देखिए ये उल्टा एक आ रहा है, फिर ये सीधी आता है, फिर ये वाला सीधा।
अब देखिए ये वाला सीधी वाला फंदे आपको उठा देना है चेन वाले फंदे से इस तरीके से। अब देखिए ये डिजाइन सीधा है इसलिए इसको सीधी बिन देना है इस तरीके से, सीधी साइड से सीधी और बैक साइड से फिर सीधा। देखिए एक सीधा, देखिए एक उल्टा, इस तरीके से एक सीधा एक उल्टा, फिर तीन सीधी, एक दो तीन। अब देखिए ये बीच सेंटर का आ रहा है, इसको आपको उल्टी बिन देना है ताकि पीछे तीन सीधी, एक दो तीन और ये उल्टा। अब देखिए इधर ये सीधी का डिजाइन से आपको एक फंदे उठा देना है। फिर इसको आपको बैक साइड में जिस तरह का डिजाइन है उसी तरीके से बिनना है। ये बैक साइड से हम उठा रहे हैं, बैक साइड से सीधी है इसलिए सीधी बिनेंगे। फिर ये सीधी साइड से भी सीधी वाला डिजाइन का फंदे है इसलिए सीधी साइड से भी सीधी बिनेंगे। अब देखिए एक फंदा सीधा, ये वाले फंदे भी आपको सीधी बिन देना है, धागा अपनी ओर उल्टा वाला फंदा उल्टा। फिर बीच सेंटर का तीन फंदे सीधी, एक दो तीन, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा। फिर इधर साइड तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, इस तरीके से ये बनकर आता है। इसी पैटर्न को रिपीट करते हुए यहाँ तक आपको बीनना है। दोनों साइड से हम चौदह चौदह फंदे उठाकर इसमें फिर उनतीस फंदे होने तक इसी पैटर्न को आपको रिपीट करनी है। देखिए मैं इसी तरीके से यहाँ तक फंदे उठाती हूँ, उनतीस फंदे आपको उठानी है। मैं आपको बता चुकी हूँ जितनी भी साइज में बना रहे हैं इसी पैटर्न को आपको रिपीट करनी है। देखिए इसमें तीन फंदा सीधा एक फंदा उल्टा आता है। देखिए एक दो तीन फंदा सीधा एक फंदा उल्टा, इसी पैटर्न को आपको बार बार रिपीट करनी है। तीन फंदा सीधा एक फंदा उल्टा, इसी पैटर्न में ये बनकर आता है। देखिए बैक साइड से दिखा रही हूँ। देखिए एक दो तीन, ये एक्स्ट्रा वाला फंदा है, यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, फिर धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागे पीछे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, धागे पीछे एक फंदा सीधा, अब देखिए इसी तरीके से फिर धागा आपने इधर साइड से एक फंदे उठा देना है इस तरीके से। फिर इसको लेना है। देखिए ये सीधी है, तीन सीधी होने के बाद ये वाला भी फिर सीधी आता है। ये टेक्निक से भी आप बना सकते हैं। देखिए हर बार ये पैटर्न बार बार रिपीट होता है। अब इसका डिजाइन देखिए कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह अट्ठाईस प्लस एक उनतीस फंदा है। एक साइड का ये इस तरीके से जिस तरह का हमारा पैटर्न है उसी तरीके से ये बनकर आ रहा है। देखिए और इसको भी इसी तरीके से बना देना है इधर साइड का। अब देखिए जिस तरीके से ये वाला बना है उसी तरीके से ये वाला मैं बीनती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए ये धागा आपको कट लगा देना है और यहाँ से आपको बीन देना है। अब देखिए ये मैं दोनों बना चुकी हूँ। देखिए ये बहुत ही खूबसूरत बनकर आता है। अब देखिए इसका बैक साइड भी आपको दिखा रही हूँ। ये इसका बैक साइड है। अब देखिए इतने होने के बाद इसका ऊपर आपको किस तरीके से बीनना है। अब देखिए यहाँ से आपको धागा लगा देना है और प्रत्येक चेन में एक एक बार फंदे उठा देना है। तो देखिए इस तरीके से प्रत्येक चेन में एक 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 बार फंदे उठाकर यहाँ से आपको 29 स्टिच उठा देना है, मतलब इसमें 29 फंदे आपको उठा देना है। ये बिनाई के लिए एक ही साइज का मैं चार नीडल का यूज कर रही हूँ। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह अट्ठाईस प्लस एक उनतीस फंदे इस तरीके से उठाने के बाद अब देखिए इधर साइड आपको डिजाइन डालना है। जितनी भी साइज में बना रहे हैं इसी तरीके से बनाइएगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे इस तरीके से निकाल देना है और यहाँ तक आपको लेकर आना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात और इसको इस तरीके से ऊपर बनाते हुए बीनना है इस तरीके से। ये आप जितनी भी साइज में बना रहे हैं इसी तरीके से आपको बीनना है। सिर्फ आपको धागा का साइज और नीडल का साइज चेंज करके ये किसी भी साइज में बनानी है। अब देखिए इधर दो फंदे दो का एक इस तरीके से, फिर इस तरीके से दो फंदे लेना है ऊपर का और नीचे का, और दो फंदे दो का एक। इसी बात को आपको रिपीट करते हुए चौदह फंदे से सात फंदे बना देना है।
अब देखिए इधर भी दो फंदे दो का एक ऊपर का लेना है एक बार इस तरीके से और नीचे का लेना है और बिन देना है। और देखिए ये बीच सेंटर का एक फंदा सीधा। और इधर साइड का देखिए किस तरीके से एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे इस तरीके से नीचे लेकर जाना है। और इधर साइड दो फंदे दो का एक, फिर दो फंदे दो का एक। इस तरीके से चौदह फंदे से आपको सात फंदे बना देना है और डिजाइन भी बनानी है। बहुत ही आसान है ये केबल डिजाइन इसका ऊपर हम बना रहे हैं। एक फंदे ऊपर का एक फंदे नीचे का लेना है और दो फंदे दो का एक बना देना है। ऊपर का लेना है इस तरीके से, फिर नीचे का लेना है और बना देना है दो फंदे दो का एक। इस तरीके से यहाँ तक आना है। और यहाँ तक आने के बाद देखिए ये डिजाइन इस तरीके से कान का शेप बनने के बाद इधर जो एक फंदे हम रखे थे ये वाला निकाल देना है और इसको सीधी बिन देना है। थोड़ी टाइट करिएगा, इधर साइड खोलना है इसलिए। फिर यहाँ से आपको डिजाइन रिपीट करनी है। सात फंदे निकाल देना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। इस तरीके से सात फंदे निकालने के बाद देखिए यहाँ से एक दो तीन, तीन दिन छः प्लस एक सात, और इसको ऊपर रखना है। जिस तरीके से दूसरी वाला बनाए थे उसी तरीके से ये वाला भी बनानी है। ऊपर का लेना है, नीचे का लेना है और बना देना है दो फंदे दो का एक। और देखिए ये फंदे टाइट कर लेना है। फिर इसी तरीके से ऊपर का लेना है, नीचे का लेना है और बना देना है दो फंदे दो का एक। अब देखिए मैं इसी तरीके से बनाते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। इधर का एक लेना है, इधर का एक लेना है और फिर दो फंदे दो का एक। देखिए ये लेना है, इधर का लेना है और फिर दो फंदे दो का एक। फिर ये लेना है, इधर का लेना है और फिर दो फंदे दो का एक। ये बीच सेंटर का एक फंदा सीधा, फिर इधर भी इसी तरीके से डिजाइन डालनी है। देखिए सात फंदे, एक दो तीन चार पाँच छः सात। फिर दूसरी साइड फिर यहाँ से आपको बीनना है, इधर का लेना है और इधर का लेना है और बना देना है दो फंदे दो का एक। फिर इधर का लेना है, इधर का लेना है और बना देना है दो फंदे दो का एक। इसी तरीके से आपको डिजाइन डालना है। अब देखिए डिजाइन डालते हुए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ, दो फंदे एक साथ, फिर दो फंदे एक साथ, आगे का लेना है, पीछे का लेना है और बना देना है दो फंदे एक साथ। इस तरीके से ये बनकर आ रहा है। अब देखिए यहाँ से आपको फिर चेन वाले फंदे उठा देना है, प्रत्येक चेन में एक एक बार उठा देना है। इधर साइड से मैं 29 स्टिच उठा रही हूँ और ये इसका बैक साइड है और ये topi पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। आप भी जरूर ट्राई करें दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। मैं ये topi कई बार बना चुकी हूँ और पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर होने की वजह से आपसे शेयर कर रही हूँ। देखिए ये इसका बैक साइड है, बैक साइड से आपको बीनना है इसका ऊपर। देखिए बैक साइड से दिखा रही हूँ, फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बीनना है। इस तरीके से यहाँ तक आपको बनानी है। आप चाहे तो इसका ऊपर सर्कुलर नीडल का यूज करके भी बना सकते हैं। इसमें मैं सिंपल नीडल, चार सिंपल नीडल का यूज करके बना रही हूँ। और ये थोड़ी बीनने के बाद तो आप दो नीडल से भी बना सकते हैं, पर मैं इसमें चार नीडल का यूज करके शुरू में आपको दिखा रही हूँ। अब देखिए इसी तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बीनते हुए यहाँ तक आपको लेकर आना है। देखिए इसी तरीके से इसका ऊपर मैं सिर्फ दो रो का डिजाइन डालने वाली हूँ और ये डिजाइन आप बिना का किसी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। देखिए ये बैक साइड से एक रो और इसकी सीधी साइड से एक रो बीनने के बाद ये डिजाइन बनकर आता है। सीधी साइड से देखिए किस तरीके से डिजाइन डालेंगे इसका ऊपर। फर्स्ट फंदा बिना बिना, देखिए ये गांठ वाला डिजाइन है, इसको लेना है, सीधी बिन देना है और ये फंदे से का नीचे से बाहर निकालना है। फिर एक फंदे बिनना है सीधी और ये गांठ वाला लेना है, सीधी बिन देना है और ये फंदे का नीचे से बाहर निकालना है। मतलब ये जो गांठ वाला डिजाइन है इसको आपको खोलना है सिर्फ। देखिए इस तरीके से खोलकर एक का दो बना देना है, मतलब एक फंदे से आपको दो फंदे बना देना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। एक फंदे सीधी, एक फंदे में डिजाइन और एक फंदा सीधा, इस तरीके से बीनते हुए। अब देखिए इसका बैक साइड से बीनते हैं, फिर बैक साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे, फिर सारी फंदे सीधी सीधी, इसी तरीके से आपको बीनना है, सारी फंदे सीधी सीधी बीनते हुए।
अब देखिए मैं इसी तरीके से सीधी सीधी बिनते हुए यहाँ तक आती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए सारी फंदे आपको सीधी सीधी बनानी है, एक फंदे एक बिनना है और दो फंदे एक साथ है, इसको एक साथ ही बना देना है। ये सिर्फ दो रो का बिनाई है और ये बिनाई आप बिनाई का किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये पैटर्न बनकर आता है। ये हनीकॉम्ब डिजाइन में इसका ऊपर डाल रही हूँ। अब देखिए इसकी सीधी साइड से फिर इसका ऊपर किस तरीके से बिनना है, देखिए थोड़ी चेंज करके बिनेंगे। देखिए इसमें डिजाइन डाल देना है और ये वाला सीधा, मतलब देखिए एक गांठ है जिसमें उसमें आपको डिजाइन डाल और जिस डिजाइन में दो गांठ है उसमें आपको सीधी बिन देना है। देखिए इसमें दो गांठ है इसलिए सीधी बिनेंगे और इसमें एक गांठ है इसलिए इस तरीके से, फिर इसमें दो गांठ है इसलिए सीधी, इसी तरीके से बिनते हुए यहाँ तक आपको लेकर आना है। अब देखिए इसी तरीके से मैं यहाँ से यहाँ तक बना रही हूँ और ये डिजाइन आप कम ज़्यादा बीन सकते हैं। ये आपको माथे तक बीनना है, जहाँ तक हमारा ये बाल होता है वहाँ तक आप इस तरीके से डिजाइन डालकर बनाइएगा। आप चाहे तो एक बार बच्चे को पहना कर भी देख सकते हैं। जो माथे का जो बाल है वहाँ तक आपको इस तरीके से बीनना है डिजाइन डालकर, और फिर जो बाल है बाल का नीचे में फिर बॉर्डर डिजाइन आता है इस तरीके से, और नीचे में ये गर्दन कवर होने के बाद आपको इसका ऊपर थोड़ी चेंज करके बीनना है, मतलब इसमें आपको बॉर्डर डिजाइन डालना है इतनी होने के बाद। अब देखिए इसमें मैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस डिजाइन इसमें मैं डाल रही हूँ चोटी से माथे तक। माथे में जहाँ बाल होता है वहाँ तक आपको इस तरीके से बीनना है और इतनी होने के बाद इसका ऊपर आपको बॉर्डर डिजाइन डालना है। इतनी होने के बाद बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनना है। डिजाइन साइज का हिसाब से कम ज़्यादा बनाइएगा। जब ये पूरा होता है तब आपको इस तरीके से बैक साइड से उल्टी बीनना है। इसमें देखिए दो नीडल से भी आप बना सकते हैं, मैं आपको बता चुकी हूँ। देखिए इसमें दो नीडल का यूज़ करके मैं आपको दिखा रही हूँ। दो नीडल डालने के बाद इस तरीके से ये बनकर आता है। और यहाँ से देखिए बैक साइड से सारी फंदे उल्टी बीनना है लंबाई पूरी होने के बाद, और इसका ऊपर इतने होने देखिए इसका ऊपर मैं धागा चेंज करके बना रही हूँ और ये मैं लेडीज़ के लिए बना रही हूँ, टीनेज की लड़की के लिए, इसलिए इसका ऊपर डिजाइन डालकर मैं बना रही हूँ। आप चाहे तो ये baby boy के लिए बना रहे हैं तो आप इसका ऊपर ये डिजाइन बिना लगाए हुए भी बना सकते हैं। इसका ऊपर आप वन बाई वन का रिब डिजाइन डालकर इसका ऊपर बॉर्डर डिजाइन डालकर भी ये बना सकते हैं, पर मैं इसका ऊपर डिजाइन डाल रही हूँ। सारी फंदे इसी तरीके से सीधी सीधी बनानी है।
अब देखिए इसका दूसरी साइड से, दूसरी साइड में देखिए सारी फंदे उल्टी बिनाई, ये इसका बैक साइड है। अब देखिए इसी तरीके से सारी फंदे सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी बुनकर आपको तीन डिजाइन बनानी है। देखिए एक दो तीन, तीन डिजाइन इसमें बन चुका है। इतनी बनाने के बाद दो फंदे एक साथ, दो का एक धागा अपनी ओर, फिर दो फंदे दो का एक, फिर धागा अपनी ओर, दो फंदे दो का एक, इसी तरीके से आपको बीनते जाना है। अब देखिए मैं इस तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। दो फंदे दो का एक, फिर धागा अपनी ओर, दो फंदे दो का एक, सीधी साइड से इस तरीके से बीनने के बाद अब देखिए इसका बैक साइड से, बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनना है। इसी तरीके से बीनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। अब देखिए फिर इसकी सीधी साइड से, सीधी साइड से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से सीधी साइड से सीधी और बैक साइड से उल्टी बुनकर इसका ऊपर नीचे तीन धारी का डिजाइन, फिर ऊपर तीन धारी का डिजाइन बनने के बाद इसका ऊपर डिजाइन बना रही हूँ। तो देखिए इसमें ये किनारा का फंदे लेना है, अब एक बार नेड़ा में डालना है और बना देना है दो फंदे दो का एक। फिर इधर का लेना है, आप चाहे तो ये वाला सुर में उठाकर भी बना सकते हैं, ये वाला इस तरीके से। फिर नेड़ा में डालनी है और बना देना है दो फंदे दो का एक। फिर इधर का ये डिजाइन लेना है, नेड़ा में डालना है और बना देना है दो फंदे दो का एक। इसी तरीके से बीनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। दो फंदे एक साथ, फिर नीचे का लेना है ये वाला, फिर दो फंदे एक साथ, इस तरीके से ये डिजाइन बनानी है। इतनी होने के बाद फिर इसका ऊपर आपको सीधी बीनना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बीनते हुए बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ।
देखिए इसमें आपको दोनों साइड से इसी तरीके से सीधी सीधी बनानी है बॉर्डर डिजाइन में। आप चाहे तो किसी भी बॉर्डर डिजाइन डाल सकते हैं। ऊपर का जो व्हाइट कलर का डिजाइन बिना बनाए हुए भी आप बना सकते हैं। अगर आप बेबी बॉयज के लिए बना रहे हैं तो इसका ऊपर वन बाई वन का रिब डिजाइन भी बना सकते हैं, एक सीधी एक उल्टी बुनकर। अब देखिए इसमें मैं चार धारी वाला डिजाइन होने के बाद इसका ऊपर का फंदे मैं बंद कर रही हूँ। देखिए एक फंदे बिना बिना पीछे वाला फंदे बीनना है और ये फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसका ऊपर का फंदे बंद करती हूँ। अब भी इसी तरीके से सारी फंदे बंद करते हुए बनाइएगा। अब देखिए एक फंदे बीनना है, पीछे का फंदे गिरा देना है, एक फंदे बीनना है, पीछे का फंदे गिरा देना है, फिर एक फंदे बीनना है, पीछे का फंदे गिरा देना है। इसी तरीके से सारी फंदे आपको बंद करनी है। सारी फंदे बंद करने के बाद थोड़ी खींचना है। अब देखिए ये गर्दन का साइड में आपको बॉर्डर डिजाइन बनानी है। इसके लिए देखिए ये फंदे इस तरीके से नीडल में डालना है और प्रत्येक चेन में एक एक बार फंदे उठा देना है। तो देखिए इस तरीके से प्रत्येक चेन में एक एक बार फंदे उठाएंगे। अब देखिए ये डिजाइन से भी आपको फंदे उठा देना है। ये डिजाइन का ये लेना है और फंदे उठानी है। अब देखिए ये सारी फंदे मैं उठा चुकी हूँ। यहाँ से सीधी साइड से फंदे उठाने के बाद अब देखिए इसका बैक साइड से, बैक साइड से फिर आपको सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है। ये बॉर्डर डिजाइन के लिए है। इसमें आपको दोनों साइड से सीधी सीधी बिनते हुए धारी वाला डिजाइन बनानी है। देखिए इसी तरीके से बनाइएगा, इसी तरीके से आपको बीनना है। अब देखिए इसका ऊपर का फंदे भी मैं गिन कर दिखाती हूँ। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, मतलब इसमें फिफ्टी फोर फंदे हैं। ये, ये आप साइज का हिसाब से कम ज़्यादा फंदे भी रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ से फिर आपको सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है। दोनों साइड से सीधी सीधी बिनते हुए इसका ऊपर आपको इतनी बनानी है। मैं तीन डिजाइन इसका ऊपर बना रही हूँ। आप चाहे तो इसके ऊपर और ज़्यादा भी बीन सकते हैं। जब तक ये गले कवर ना हो जाए तब तक आप इसका ऊपर बनाइए।
अब देखिए सारी फंदे बंद करने के बाद थोड़ी खींचना है और इसका ऊपर कुर्सी लगाकर डोरी बनानी है। डोरी आप कोई भी तरीके से बना सकते हैं। इसका ऊपर मैं ये तीस चेन का डोरी डाल रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से चेन डालने के बाद इसका बैक साइड का देख रहे हैं, ये गांठ वाला लेना है और फिर स्लीव स्टिच लगा देना है। फिर ये गांठ वाला लेना है और स्लीव स्टिच लगा देना है। इसी तरीके से इसका ऊपर मैं डोरी बना रही हूँ। आप चाहे तो किसी भी तरीके से इसका ऊपर डोरी बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से यहाँ तक आपको लेकर आना है और इधर साइड लेकर आने के बाद ये धागा मैं कट लगा रही हूँ। कट लगाने के बाद खींचना है और इधर साइड एक दो बार नट लगा देना है। अब देखिए ये मैं दोनों साइड का डोरी इसी तरीके से बना रही हूँ। अब देखिए ये सुंदर सा topi बनकर रेडी हो चुका है। ये topi मैं कई बार बना चुकी हूँ, पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ Dipa knitting चैनल में। मैं इसी तरीके से यूनिक और लेटेस्ट वीडियो लेकर आती हूँ। अभी तक Dipa knitting चैनल में नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। मैं इसी तरीके से यूनिक और लेटेस्ट वीडियो लेकर आती हूँ। दूसरी वीडियो में मिलते हैं। आज के लिए विदा होती हूँ। Dipa knitting चैनल, धन्यवाद।